देश की बात में आपका बहुत स्वागत है आप देख रहे हैं देश की बात और मैं हूँ राजश्री आपके साथ और आज गुजरात में राज़ी सभा के तीन सीटों के लिए मद्दान पूरा हो चुका है सभी 176 विधायकों ने अपने वोट डाल दिये हैं इस बीच कॉंग्रेस ने क्रॉस वोटिंग करने वाले अपने दो विधायकों के वोट रद करने की मांग की है गुजरात में राज़ी सभा के इन तीनों सीटों की लडाई नाक की लडाई बनी हुई है चाहे वो बीजेपी के लिए हो या फिर कॉंग्रेस के लिए विशेशकर अहमद पटेल की सीट को किसी भी हाल में बीजेपी हत्या लेना चाहती है अधर अहमद पटेल अपनी हार का मतलब समझते हैं और कॉंग्रेस उनकी हार का असर समझती है इसलिए कॉंग्रेस का आरोप है कि उनकी पार्टी के दो विधायकों ने अपने बैलेट पेपर बीजेपी के प्रिसाइडिंग आफिसर को दिखाए हाला कि बीजेपी इन का संकट पैदा हो किया है तो हम इस पर जरूर ध्यान देंगे कि गुजरात में क्या कुछ चल रहा है अमद पटेल के हार का क्या मतलब हो सकता है और यदि अमद पटेल जीत जाते हैं तो क्या वाकई ये कॉंग्रेस की लडाई होगी क्योंकि इसको इस अंदर में समझना भ जलती है वाकई क्या कॉंग्रेस को अपने अंदर जाकने की जरूरत आन पड़ी है ये हम समझेंगे जैराम रमेश ने भी कहा है कि कॉंग्रेस के असल अड़ाई मोदी और शाह की जोड़ी से है लेकिन हालत यह है कि हार के बाद भी कॉंग्रेस सीनेता बिना सल्तनत के सुल बहुत बचाने में अपनी मदद करेगा ये देखना ये समझना होगा खासकर अहमद पटेल की हार जीत के मद्दे नजर ये और भी ज्यादा दिल्चस्प है समझना और देखना उधर अपने स्पेशल सेग्मेंट में आज हम बात करेंगे भारत छुडान दोलन के 75 साल पू कांग्रेजियत की हम बात करेंगे राजसभा में कांग्रस ने नोट छपाई के मुद्दे पर केंदस सरकार की खीचाई की है तो लोग सभा में कांग्रस पध्यक्ष राहुल कांधी पर गुजरात में हुई पत्थर बाजी पर कांग्रस और सरकार के बीच तीखी बयान बा बिमार हो गए हैं इसलिए आज कॉंग्रिस के आला निताओं की बैठक में भी नहीं पहुँचे ये बैठक समाप्त हुई और इसके बाद कॉंग्रिस नहमत पतेल के हार या जीत के मद्दे नजर एक बार फिर से चुनायोग जाने का प्रस्ताव रखा और चुनायोग सा नया बयान दिया है और किस तरह से लिया जाए क्या वाकई भारत में बेटियां सुरक्षित हैं इसको समझने की कोशिश करेंगे उधर आज अदालत की दुनिया में भी एक बड़ी हलचल मची है यूपी के शिया सिंटरल वक्ष बोर्ड ने राम जनवी विवाद को कैसे नई दिशादी है और इस पर क्या कहना है दोनों ही पक्षों का ये भी हम समझने की कोशिश करेंगे उधर चीन बार बार गिदर भवकियां दे रहा है और आज उसने अपनी नई गिदर भवकी को आखरी चेतावनी बताया है हम आपको दिखाएंगे कि चीन किस तरह से अब भारत के साथ लड़नी की बात कर रहा है उधर अमेरिकी तिंक टैंक ने भारत से जलन के पीछे चीन की क्या वजह बताई है ये भी हम दिखाएंगे आपको और इस बीच क्रिकेटर इर्फान पठान को रक्षा बंधन के मौके पर हाथ में राखी बांधे अपनी तस्वीर स समाज में असहिशनता की घटनाएं छोटी छोटी घटनाओं पर जो फत्वा जारी हो जाता है जिस तरह से तमाम मुस्लिमों को माफी मांगनी पड़ती है क्या ये समझा जाए कि मुस्लिम समुदाय अब धीरे धीरे ज्यादा असहिशनू होता जा रहा है हाला कि पहले भी तमाम घटनाएं हम देखते रहे हैं लेकिन इस बीच जो इस तरह की घटनाएं बढ़ रही है चाहां वो बिहार में हो रही हो चाहां मतुदेश में हो रही हो श्री राम का नारा लगाने पर फत्वा हो जाता है और और तो और राखी का एक धागा दिखाने पर भी फत्वा हो जाता है गंगाजमनी तहजीव वाले इस देश में इस तरह की घटनाओं को कैसे लिया जा और क्यों नहीं इसके भसना की जाए ये भी हम आपको दिखाएंगे आगरा से जुड़ी एक अच्छी खबर भी आपके लिए लेकर आएंगे हम अपनी विशेस सेग्मेंट खबर साथ ही बात होगी आज की इतिहास की और एक ऐसे साहित तेकार की जिसने भारत और पाकिस्तान के बटवारे पर ऐसी किताब लिखी जो एतिहासिक बन गई और जो उस दर्द के इस सबसे बड़े दर्द का गवाह बनी वो खुद भी भारत पाकिस्तान बटवारे को अपनी से देख चुके थे भिश मसाहनी को आज याद करेंगे चले शुरू करते हैं देश की बात के सफर को सियासत में और खासकर चुनाओं के दौरान तरह तरह के खेल करतब दिखाई देते रहते हैं लेकिन जैसा कि उमीद जिताई जा रही थी कि गुजरात में राजसभा के तीन सीटों के लिए चुनाओं पूरे सियासी उबाल पर रहेगा वही हुआ दो विधायकों के वोट रद करने के कॉंगरिस के मांग के चलते मतगरना शुरूर नहीं हो पाई इस चुनाओं में कॉंगरिस के बड़े नेता और कॉंगरिस सुप्रीमो सुनिया गांधी के राजनितिक सलाहकार अहमद पटेल की साख दाओं पर लगी है अहमद पटेल को हराने के लिए बीजेपी ने भी पूरी रणनीत बनाई थी इन राज जिस सभा सीटों के लिए शाम साथे छे बजे नतीजे घोशित किये जाने थे पर विवाद के चलते नतीजे घोशित नहीं किये जा सके गांधी नगर में चुनाओ अधिकारी ने बताया के 176 विधायकों ने अपने वोट डाले इन इधायकों के नाम भोला भाई गोहिल और रागाउजी पटेल हैं कॉंग्रेस ने इसकी शिकायत चुनाओ योग से की है जिसके बाद केंद्री चुनाओ योग और राजी चुनाओ के बीच मन्थन चल रहा है इस बीच बीजेपी भी चुनाओ योग से मिल चुकी है और बीजेपी का कहना था कि ये कॉंग्रेस की हताशा भर है उधर चुनाओ योग से एक बार फिर से कॉंग्रेस के आलानिता मिलने पहुँचे हलाके इस बैठक में राहूल गांधी मौजूद नहीं रहे राहूल गांधी की तब्यत च्छीक नहीं थी बोला भाई गोहिल और रागव जी भाई पटेल जिनोंने राजे सभा चुनाओं में अपना वोट डालने के बाद पार्टी के एजेंट को दिखाने की बजाए उन्होंने भाजप्पा के राष्ट्रिय अध्यक्ष हमिच शाह, केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी और जो एक इंडिपेंडनेंट उमीदवार हैं बलवन सिंग राजपूर उनको वोट दिखाया कानून के मुताबिक रूल 39 कंड़क्ट ओफ इलेक्शन रूल्स के मुताबिक ये वोट खारिज होना चाहिए वीडियो में ये बाकाइदा रिकॉर्ड हुआ है, इलेक्शन आप्सर्वर वहां मौजूब थे उधर बीजेपी ने अपने छे मंत्रियों को चुनायोग भेजा और उनसे ये कहा गया कि जाकर वह चुनायोग के सामने अपने स्थिति को सपष्ट करें, चुनायोग से कॉंग्रिस नेताओं के मुलाकात के तुरंत बाद बीजेपी के प्रतिनिती मंडल ने भी केंदर मुक्तार अब्बास नकवी, धर्मिंद्र प्रधान शामिल रहे, इस बीच बीजेपी नेता भुपंद्र यादो ने कहा कि ये कॉंग्रिस की हताशा है कि उसने मत गड़ना को रुकवा दिया है अब जब कॉंग्रेस को लग राए कि हम हार रहे हैं तो बेबुनियाद आरोग लगा रहे हैं, जो कहीं ही लगा जा था कि कॉंग्रेस पार्टी के इस हार की हताशा के लिए पिश्रिंग इंक्वाइरी का मौका नहीं दिया जाये इसलिए अरूंजेटी गया है हम सभी आए हमने चुनावा है उको साफ साफ कहा है कि एक बार जब बैलेट पेपर बक्से में बंद हो गए तो कहां से खोजेंगे कि दो किसके थे जब मत्पत्र बैलेट बॉक्स में चला गया है आप छे घंटे तक बैठे रहे छे घंटे तक आप वोटिंग कराते रहे और छे घंटे के बाद आपको ध्यान में आ रहा है रिटर्णिंग अफसर का आदेश है केंड्रे चुनाव आयोग ने जो अब्सर्वर रखे उसका आदेश है और हमारा ये मानना है कि ऐसे निराधार विश्यों के कारण चुनाव प्रक्रिया को रोकना वोटिंग की प्रक्रिया को रोकना कॉंग्रेस पार्टी की हताशा को और उनके वेचारिक दिवालियपन को दर्शाता है। बसावा ने दावा किया है कि उन्होंने अमत पटेल को ही वोट दिया है। जरूरी 45 वोट मिलकर रहेंगे। गहलावत का दावा है कि 43 कॉंग्रेसी विधायकों एक जेडियू और एक न्सिपी के विधायक ने अमत पटेल को वोट दिया है। तरह 45 वोटों के साथ उनकी जीत सुनश्चित है जबकि बीजेपी अपनी जीत का दावा दिन भर करती रही। एक बार दबत पर्टी में वोट पड़ गया। उसके बाद इलेक्शन पेटिशन के इलावा और कोई रास्ता नहीं है जिससे ये वोट वोटिंग प्रोसेस को रोका जा सके है। हमने रिट्वेस्ट किये कि तुरंट काउंटिंग शुरू की जाए और काउंटिंग का नेड़े हमें नहीं मालूं क्या होगा। शायद उनको ज़्यादा अच्छा मालूम है क्योंकि उनके वोटर ने उनहीं को दिखा है। तो कुल मिलाकर यदि देखा जाए तो अहमद पटेल की हार या जीत दोनों ही कॉंग्रिस के लिहाद से बेहत एहम है। इसमें कोई शक नहीं और उतनी ही एहम है बीजेपी की लिहाद से। बीजेपी अहमद पटेल को हराकर एक नए तरह का संदेश देना चाहती है। और वो संदेश कुछ ऐसा है जिसके तहट लोगों को ये समझना होगा कि अब बीजेपी के अलावा और कोई विकल्प नहीं है और हो सकता है कि 2019 विपक्ष रहित कॉंग्रिस रहित हो जाए। लेकिन कॉंग्रिस इस हार और जीत का मतलब समझती है अहमद पटेल की हार का मतलब है कॉंग्रिस के आला कमान की हार कॉंग्रिस की शान की हार इसी वजह से तमाम तरह की कवायदें की गई हमद पटेल के सीट के लिए शंकर सिंग बागहिला ने जैसी बगावत के सुर उप पर किये, कॉंग्रेस सचेत होने लगी, हलाकि चेतने में थोड़ी देरी हो गई, इसके पहले ही कॉंग्रेस के कुछ विधायक, बीजेपी में शामिल होने की घोषना कर चुके थे गुजरात कॉंग्रेस में, उधर इस डर को अब देखते हुए अमध पटेल ने 44 विधायको को लेकर करनाटक की ओर चले गए, बैंगलोर में जाकर एक रिजॉर्ट में रहा गया, काफी लंबे समय तक, बीजेपी उसकी आलोशना करती रही, और जैसे ही वोटिंग का वक्त आया, इन सब लोगों को लाया गया, लेकिन कॉंग्रेस सद्ध्यक सुनिया गांधी के अध्यक्षा कॉंग्रेस देखती रही, उधर कॉंग्रेस के लिए अमत पटेल को चुनाव जिताना, ततिष्ठा का प्रष्ट बना रहा, अमत पटेल का कहना था कि बीजेपी अध्यक्षा मित शाह को उनसे निजी दुश्मनी है, लेकिन सियासी संग्राम में कॉंग्रेस म अध्यक्र को समझती है, इस हार को समझती है, इसलिए वो भी आखरी वक्त तक लड़ते दिखना चाह रही है। का मिला है, क्योंकि वहाँ पार्टी को कमजूर करने में उनकी खासी भूमिका रही है। बताया ज़ा रहा है कि पियम मोधी और अमिर्शा को कानूनी दाव पेच में फसाने के पीछे एहमद पटेल का ही हाद रहा है। सोहरा बुद्दीन फरजी एंकाउंटर में गुजरात की ग्रिह मंत्री अमिर्शा को जेल भीजवा गया था। 2005 के जुलाई महीने में जेल गए अमिर्शा को 90 दिन जेल में काटने पड़े थे। कहते हैं कि अमिर्शा ने उसे दिन कॉंग्रेस, गांधी परिवार और अहमद पटेल से हिसाब बराबर करने का संकल्प ले लिया था। घटना के 12 साल बाद आज हुकूमत अमिर्शा की मुठी में है और सड़क पर अहमद पटेल खड़े हैं जहां आला खमान अहमद पटेल को अपना करीबी रणनीती कार मानती है वहीं पार्टी के भीतर भी अहमद के फिरोधियों के तादाद बरतिज़ार ही है। जिस बलवन सिंग राजपूत को बीजेपी ने एहमद के खिलाफ उतारा है वो कभी पटेल की आँखों का तारा थे। उन्हें पार्टी का मुख्य सचे तक भी एहमद पटेल के लाड़ले होने की वज़े से ही बनाए गया था। मज़े की बात यह है कि पियमोदी और अमिशा कांटे से कांटा निकालने में यकीन करते हैं। लिहाज़ा बलवन सिंग को उनके ही सियासी कर्तल की जिम्यदारी सौपती गई। कभी चाय बेच कर करोड़ पती बने गोकुल व्रांट के माले। बलवन सिंग राज़पूत को पतील की नज़्दीकियों की वज़े से मुख्य सच्वे तक भी बनाए गया था। इसी तरह बीजेपी के बागी शंकर सिंग बाखेला भी एहमद पतील की मंजूरी के बगैर कॉंग्रिस में शामिल नहीं हो सकते थे। आज इवन संग के विचार धारा की राजमीती करने वाले बापू वाखेला एक बार फिर बागी हो गये और आज आमेशा उनके कंधे से ही अहमद पतेल पर बंदूग चला रहे हैं। इसलिए बागीला को राज्यसभा की सीट का प्रस्ताव दिया गया था लेकिन बागीला को बीजेपी में इजददार वापसी के साथ दूसरे सियासी फाइदे की डील मिलने पर वे टस से मस नहीं हुए। इसलिए अहमद पतेल के मामले को सोनिया गांधी से जोड़ कर ना देखा जाए। कॉंग्रेस मुक्त अभियान के तहट अहमद पतेल पहले से ही निश्वाने पर थे। बीजेपी डेड़ दशक से कॉंग्रेस और दस जन्पत की रसत के रास्तों की पहचान करने में जुटी हुई थी। अब देश को कॉंग्रेस मुक्त बनाकर बीजेपी देश की प्रमुख पाठी की चगा लेने की फिराक में है। बीजेपी को मिल रही काम्यावी की वज़े से कॉंग्रेस मुक्त अभियान को वपक्ष मुक्त भारत की मुहीम में तबदील कर दिया क्या है। अंचू मंत्रपाथी, EPN पहली बार किसी कॉंगरेसी निता ने खुलकर पार्टी पर मड़ा रहे अस्तित्य के संकट पर बात की है जैराम रमेश ने कहा कॉंगरेस की असल लड़ाई मोदी और शाह की जोड़ी से है लेकिन हालात ये है कि हार के बाद भी कॉंगरेसी निता बिना सल्तनत के सुल्तान की तरह बरताओ कर रहे हैं जैराम रमेश ने माना कि पार्टी इस वक्त अस्तित्यों के संकट से जूज रही है और इसकी हस्ती के मिटने का खत्रा मड़रा रहा है कॉंगरिस मुक्त भारत का सफना देख रही बीजेफी के बाद अब पार्टी को अंदर से ही जटका लगा है दिगज नेता जैराम रमेश ने कॉंगरिस के स्तित्व पर ही सवा खड़े कर दी राजिस अबासान सत्य जैराम रमेश ने कहा कि पार्टी कहीं बार संकट के दौर से बुज़री है 1996 में से 2004 तक कॉंगरिस संता से बाहर थी 1997 में भी पार्टी चुनावी संकट रफा सी आपका संकट पिछले कहीं संकटों के तुलना में काफी अलग है जैराम रमेश ने कहा कि मोधी और शाह की जोड़ी से मिल रही चुनाथियां पहले की चुनाथियों से काफी अलग है और उसका मकाबला करने के लिए पार्टी मेताओं को एक जुट होना होगा जैराम रमेश ने बहुत कुछ कहा है और आपके एक सवाल से उनका जवाब नहीं निकलता है मैं आपसे अनरोद करता हूं कि उनका पूरा इंटर्व्यू है उसको आप किजिया पढ़िएगा और पढ़ने से ये पता लगेगा कि एक जिम्मेदार कांग्रिसिया अपने सोच विचार को सामने रख रहा है क्यों कि हम सब का दायत में बनता है Because there is a negative program, they are all the time attacking him What is your program? We have got a program, even Hindutva is a program But what has the Congress party got? They just got some foreign elements heading the party And they don't know anything about India So therefore Jairam Ramesh should collect all his Indian Swadheshi colleagues of Congress And give a new leadership to the Congress Jairam Ramesh इतने भर से नहीं रुकी उन्होने Congress की कारेपनाली पर सवाल पाते वे कहा कि सल्तना चली गई लिकिन Congress ही ने था अब भी सुल्तान की तरह बरताव कर रहे है यूपी सरकार में मत्वी रहे जैराम रमेश ने कहा कि Congress वजूत के संकट से गुजर रही है और मिलकर ही इससे पार पाया जा सकता है Congress Party का पतन बहुत हद तक हो चुका है ये Congress Party के नेताओं को सबसे आखरी में इसकी जानकारी मिली है राहुल गांधी के कहने पर कुछ ऐसे बयान दिलाया जाता है अपने नेताओं के द्वारा इसमें संदीब दीक्षित हो जेराम रमेश हो ताकि दूसरे नेताओं की अटाक राहुल गांधी पर सुनिया गांधी पर ना हो इसलिए इस प्रकार के सेट करके बयान दिया जाता है जेराम रमेश ने कहा कि Congress को भी समझना होगा कि हमारे लड़ाई नरेंदर मोजी और आमेश शाह से है जो अलग अलग तरह से सोचते और काम करते है अगर हम खुद को लचिला नहीं बनाएंगे तो हम इतिहास के पन्नों में सिमट कर रह जाएंगे जेराम ने कहा कि पुराने नारे, पुराने फॉर्मले और पुराने मंत्र अब काम नहीं करते भारत बदल गया है Congress को भी बदलना होगा Bureau Report, AP Congress कितना बदले गी या नहीं ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा लेकिन इस बीच Congress ने आज राजसभा में नोट छपाई के मुद्धे पर केंद्र सरकार को गहेतनी की कोशिश की Congress ने आरोप लगाया है कि सरकार एक ही denomination के दो अलग-अलग प्रकार के नोट छाप रही है Congress ने कहा कि एक ही currency को दो तरीके से चापकर सरकार ने सदी का सबसे बड़ा स्कैम किया है एक नोट बीजेपी कारकरताओं के लिए है जबकि दूसरा आम लोगों के लिए वहें वित्मंति जेटली ने Congress के आरोपों को पूरी तरह से निराधार और मीडिया की एक हेडलाइन लूटने वाला बताया अलग-अलग तरह के 500 रुपे के नोट छापे जाने को लेकर Congress की अगवाई में विपक्ष ने राजसभा में जोरदार हंगामा किया Congress नेता कपल से बल ने 500 रुपे के दो नोटों की तस्वीर दिखाते हुए दावा किया कि दोनों नोटों का आकार और डिजाइन अलग-अलग है Congress ने इसे सदी का सबसे बड़ा घुटाला करार दिया बीजेपी ने Congress के हमले का जवाब देते हुए कहा कि उसके पास कोई मुद्दा नहीं बचा है लिहाज़ा वो अनर्गल बयान बाजी कर रही है जो नोट भाजयपा के कारे करता है कॉंग्रिस नेता घुलाम नबी आजाद ने भी इस मुद्दे पर सरकार को कड़ घरे में खड़ा किया आजाद ने कहा कि कॉंग्रिस ने भी राज किया है लेकिन हमारी सरकार ने कभी दो तरह के नोट नहीं छापे जेडियू नेता शरद्यादों ने भी गुलाम ने भी आजाद के दावे का समर्थन किया वित्तमंत्री अरुन जेटली ने कॉंग्रेस के आरोपों का जवाब दिया जेटली ने करंसी को लेकर कॉंग्रेस के बयान को गेर जिम्मेदाराना करार दिया जेटली ने कहा कि कॉंग्रेस शुनिकाल जैसे महतुपूर्ण सत्र का दुरुप्योग गेर जरूरी मुद्दों के लिए कर रही है कॉंग्रेस ने दो तरह के नोट को लेकर मोदी सरकार की खिचाएं की कपल सिब्बल ने कहा कि अगर RBI को पता है कि देश में एक ही नंबर के दो नोट है तो उन्होंने इसका जिक्र अपनी वेबसाइट पर क्यों नहीं किया वित्मंत्राले को सिर्फ एक ही तरह के नोटों की व्योस्था करनी जाहिए और अगर RBI कहता है कि हम ऐसे नोट वापस लेंगे तो क्या देश को एक बार फिर लाइनों में खड़ा होना पड़ेगा Bureau Report APN इस बीच कॉंग्रेस विपाद्यक्ष राहूल गांधी पर गुजरात वही पत्थर बाजी पर लोकसभा में कॉंग्रेस और सरकार के बीच तीखी वयान बाजी हुई राजनाथ सिंग ने कहा कि अपने 121 विदेश दोरों में राहूल ने सौ बार प्रोटोकॉल का उलंगन किया है लोकसभा में राजनाथ सिंग ने कहा कि पत्थर वाली घटना पर बड़ी संख्या में सुरक्षा कर्मियों को तैनाथ किया गया था राहूल गांधी को पुलिस सुरक्षा भी दी गई थे पुलिस वाले उनकी गाड़ी में भी बैटे थे लेकिन राहूल ने खुद सुरक्षा भस्था को धता बताते हुए अपने पिये के कहने पर बिना बुलेट प्रूफ वाली गाड़ी में बैटने का फैसला किया था और वैसे भी वो एक शहीद के बेटे हैं ऐसे में छोटे बड़े पत्थरों से क्यों डरते हैं लोकसबा में कॉंग्रेस के नेता मलिकार जुन खड़गे ने बनासखाटा में राउल गांधी के काफिले पर हुई पत्थर बाजी का मामला उठाया केंदर की ओर से दी जाने वाली सुरकषा में सेंध लगने पर कॉंग्रेस ने केंदर और गुझरात सरकार पर सवाल उठाये खड़गे ने कहा कि सदन में सरकार की 鐵र्ब से बयान दिया गया था कि जम्मु कश्मीर में आतंकी पत्थर बाजी कर रही है लेकिन सवाल ये है कि गुजरात में कौन आतंकवादी आया और किस ने पत्थर बाजी की मलिक आरजुन खड़के के आरोपो का जवाब देने के लिए खुद ग्री मंतरी राजनात सिंग उठकर खड़े हुए केंद्र की ओर से दी जाने वाली सुरक्षा पर सवाल उठाने पर राजनात सिंग ने कौंग्रेस पर पलटवार करते हुए कहा कि सुरक्षा प्रोटोकॉल तोड़ना राहुल की पुरानी आदत है कौंग्रेस उपाध्यक्ष ने SPG की जगा अपने नीजी सचिव की बात मानी और इसी वज़े से उनके काफिले पर गुजरात में हमला हुआ फावर हेली पैड पर पहुँचकर त्री गांधी जो बियार कार होती हैं जिसे बुलेट रेस्टेंट कार बोलते हैं कि तरफ जा रहे थे तभी उनके परसनल सेकरेट्टी पियस ने हस्तक्षेप करते हुए उन्हें आगे की यात्रा के लिए नान बियार यानि टोयटा फर्चूनर वाहन में बैटने के लिए कहा था तरी गांधी ने ये स्पीजी टीम, कनवाय मौरशल तथास्थानी पुलिस की बात की जगह अपने पियस की बात को माना पुलिस अधिकारियों की बात को नहीं माना ये स्पीजी की अधिकारियों की बात को नहीं माना बल्कि अपने पियस की बात को राजनाच सिंग ने लोगसभा को बताया कि राहुल गांदी ने पिछले दो सालों में करीब 120 दौरे किये हैं जिन में 100 से जादा बार उन्होंने प्रोटोकॉल तोड़ा है ग्री मंतरी ने राहुल पर सवाल डाकते हुए पूछा कि अपने विदेश दौरों को राहुल क्यों चिपाना चाहते हैं कॉंग्रेस सांसेदों ने राजनाच सिंग के बयान के दोरान लोकसभा में नारे बाजी की हंगामे की बीच सदन की कारेवाही स्थगित करनी पड़ी बारा बजे दोबारा कारवाही शुरू होने के बाद भी सदन में हंगामे के कारण कारवाही बुधवार तक किले स्थगित करनी पड़ी ब्यूर रिपोर्ट एपी एन देने की भोष्णा की गई है कारी नहीं है लेकिन पोस्टर के नीचे अमेठी के जनता का सौजय ने दिया क्या है पोस्टर में राहूल कांधी को ढूलने वाले को इनाम देने की बात भी कही गई पोस्टर में राहूल कांधी पर अमेठी के विकास कारियों को ठब करने का आरोप लगाया गया लिखा है कि राहूल कांधी के वैवार से अमेठी की आम जनता ठका हुआ और अपमानित महसूस कर रही है कि राहूल कांधी लंबे समय से अमेठी नहीं कहे है यूपी विधान सभा के चुनाव के दौरान फरवरी में राहुल जरूर चुनावी रैडियों और सभाव में बोलते नजराय थे लेकिन बतार सांसत काफी लंबे वक्त से उन्होंने अमेठी का दौरा नहीं किया ब्यूर रिपोर्ट एप्याएं उधर चंडीगड का रुक करते हैं चंडीगड में आई इसकी बेटी से छेड़ चाड़ केस में हर्याणा बीजेपी के प्रदेश द्यक्ष सुभाष बराला बेटे पर आरोप लगने के बाद पहली बार मीडिया के सामने आए सुभाष बराला ने कहा कि वर्डी का उनकी बेटी की तरह है और उसे नयाय जरूर बिलेगा इस बेच पुलिस को भी मामरे से जुड़े सु सीसी टीवी फुटेज सुभूत के तौर पर काफी हद तक मिल गये हैं वीडियो फुटेज मिलने के बाद आरोपी विकास बराला और आश्रिश के खिलाफ सुभूत और पुखता हो गए हैं चंडिकर छिर्खानी केस में हर्याना पुलिस को पांच सिस्रीवी कैमरों की फुटेज मिली है जिसमें हर्याना पीचेपी के प्रदेश अध्यक्ष सुभाश बराला का बेटा विकास पेडित लड़की वणिका का पीछा करता हुआ दिखाई दे रहा है पहले सिस्रीवी कैमरों की फुटेज ना मिलने को लेकर आलोचना जेल रही पुलिस ने अब मौकाई वार्दात की फुटेज मिलने की पुष्टी की है इस फुटेज के सामने आने के बाद सुभाश बराला के बेटे विकास बराला और उसके दोस्त आशीच पर लगे आरूप और मजबूत हो गए है मैं बहुत खुश हूँ कि ये फुटेज आगे आई है वडेका को अपनी बेटी बताते वे सुभाश बराला ने कहा कि उसे न्याय जरूर मिलेगा उनका और बीजेपी का इस मामले से कोई लेना दिना नहीं है वरिनका कुंडू को न्याय दिनाले के लिए विकास और आसीज पर जो भी नियमा नुसार कारवाई बनती है वो कारवाई होनी चाहिए भारती जन्ता पार्टी बेटियों की आजादी की समर्थक है और वरिनका कुंडू मेरी बेटी के समान है इस मामले में मेरा या भारती जनता पार्टी का किसी पर किसी भी तरह का कोई दबाव नहीं है और नाहीं होगा इस बीद सुभाश बराला के परिवार से जुड़ा एक और मामला सामने आ गया है सुभाश बराला के परिवार के दो लड़कों कुलदीब और विक्रम पर एक नाबालिक लड़की को किडनाप करने की कोशिश और छेड़ खानी का मुकतमा दर्ज हो चुका है इस मामले में नाबालिक पीडिता ने निया की गोहर लगाते वे पंजाब हर्याना हाइकोट में याजुका दाखिल की थी उस याजुका पर सुनवाई करते वे मंगलवार को हाइकोट ने राजी सरकार से स्टेटस रिपोर्ट तलब की है और हडियाना सरकार को एक नोटिस भी चारी किया जिसके साथ ही अब सुभाज बराला और उनके परिवार के मुश्किले और बढ़ सकती है बियर रिपोर्ट एपी एं और अब देखते हैं निशनल टॉप फाइफ खबरे इसमें हर दल खुद के फाइफ के लिए एक होगा और बीजेपी को पाथ साल का मुका और मिलेगा सपा संग्रक्षित मुलायन संग्यादव ने लोगियर ट्रस्ट कारियाले में हुई बैठक में बड़ा फैसल लेते हुए अकलिश के करीबी चार सदस्यों को ट्रस्ट से बेधकल कर दिया हट आए गए सदस्यों में राबन गोविन चौदरी, उशा वर्मा, अशूक शाक और एमध हसन शामिल है इस पैसले से साफ हो गया है कि चिराओं में मिली हार के बाद भी सपा में एक जुटता नहीं आई है रिजर्ब बैंक ने बैंकों से कहा है कि वो ये तैय करें कि ग्राहकों के लोकर सुरक्षित रहें ये जिम्मेदारी बैंकों की है और लोकर हुल्डर्स द्वारा बैंकों के दावों के लिए जिम्मेदार ठहराना किसी किसम की लापरवाही नहीं मानी जाएगी शीलंका की सेना ने देश के समुद्री छेतर में कथित रूप से मश्टी पकड़ने के आरोप में 50 भारतिय मच्वारों को गरफतार कर लिया भारतिय मच्वारे 12 नौकाओं में सवार के शीलंका में समुद्र के सतय में जाल बिचा कर मश्टी पकड़ना गयर कानूनी है संचल वक्ष बोर्ड ने राम जन भूमी विवाद को नई दिशा दे दी है शिया वक्ष बोर्ड ने कहा कि धाहाई गई बाबरी मस्जिद उसकी प्रापटी थी और अब वो मस्जिद को वादे तस्थल से दूर कहीं मुस्लिम बहुल इलाके में बनाना चाहता है इस मामले मे 11 अगस्त को सुप्रेम कोट सुनौाई करने वाला है और शिया वक्ष बोर्ड ने खुद ये बात सुप्रीम कोट को दिये हलस नामे में कही है शिया वक्फबोर्ड ने कहा कि हम इस विवात का हल शांती पूर्ण तरीके से चाहते हैं मस्जिद को कहीं मुस्लिम बहुल इलाके में बनाना चाहिए जो आयोध्या में शिराम जन्मभूमी के जगस से उचित दूरी पर हो 11 अगस्त से सुप्रीम कोर्ट में राम जन्मभूमी बाबरी मस्जद विवात की सुनवाई से पहले नया वोड़ आया है शिया वक्फबोर्ड ने इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में एक हलफ नाम अताकिल किया है इस हलफ नामे में शिया वक्व बोड ने कहा कि विबादे जमीन पर रामंदिर बनाना चाहिए और उसे थोड़ी दूर पर मुस्ले मिलाके में मजजद बनाई जानी चाहिए अपने हलफ नामे में बोड ने तरक देती हुए कहा कि दौनों धार में किस थल के पास होने से चखड़े की आशंका होगी मंदिर और मजजद दोनों में लाओड स्पीकर का इस्तिमाल किया जाता है बोड ने ये भी कहा कि साल 1914 तक बावरी मजजद उनके पास थी अंग्रेजों ने गलत कानून प्रक्रिया से इससुनी वफ़ बोड को दे दिया इसलिए इस मामले में दूसरे पक्षकारों के साथ बाच्चीत और एक शांती पूर्ण समाधान तक पहुशने का अधिकार केवल उसी के पास है उस मामले पर बावरी मजजद एक्शन कमिटी की ओर से कहा गया कि कानून की नजर में सलब नामे की कोई आपियत नहीं है यह सुप्रीम कोड में जो अपीले इत्पेंडिंग है यह अपील है और यह एक सूट से अराइज हुई है जो सूट्स हाई कोड ने डिसाइट किये हैं 30 सतंबर 2010 को सूट्स में प्लीडिंग से एक चीज होती है इडिंग के मतलब होता प्लेंड इटेस्टेट्मेंट और एप्लिकेशन तो कोड अफ सुप्रीम कोड जो है वो सिविल प्रिशियर कोड और सुप्रीम कोड रूस के तहत अपीलर सुनवाई कर रहा है वहां यह सलफनाने कि कोई वैलू नहीं होती हाई कोट ने वन थर्ड डिस्प्यूटेट एरिया में माना कि यह मुस्लिम्स को जाए वन थर्ड के बारे में शिया का कहना है कि अगर हम यहां पर मस्जिद बनाते हैं साथ में मंदिर है दोनों पार्डिज लौड स्पीकर इस्तेमाल करेंगे विच विल कॉस डिस्टर्बेंस इन इच अदर्स रिलीजियस परफॉर्मेंसेज जस्ट तो अवाइड दैट दाशिया सेज भाई आप इसमें हम यहां पर न करके हमको इस वन थर्ड शियर के एवज में दूसरी जग और रोज रोज की अशांती से मुट्टी बिल जाएगी आयोधर विबाद मामले में लाबाद हाई कोट के फैसले को चनौती देने वाली याजिकाओं पर सुनवाई के लिए जस्टिस दीपर्ट मिश्टा के अद्श्टा में तीन सदस्य बेंच का गठन किया गया है यह ब आपको आस्ता है कि राम यहां पैदा हुए तो आप यहां मंदिल बना लीजए और आप तो सिद्वी हो गया कि मंदल पहले थाई केस जो है सुप्रिम कोट में है तो सुप्रिम कोट जो भी फैसला देगा हम उसको मनेंगे रही बात ही है कि मस्जिद जो है सरियो पार चले यह किसी दूसरी जगा चले जए ऐसा नहीं होता इसलाम में मस्जिद जिजगा होती है وाकियामत थक मस्जिद रहती है हमारा तो मानना यह है और हमी सुप्रिम कोट से आगरे भी यह ही है कि जहां वारी मस्जद तोड़ी गई भी बाबरी मसिद बनाई जाए इसके लावा हम कहीं भी किसी भी जगा बाबरी मसिद मानने को तयार नहीं होगे इस तीन सदस्य खंड़पीट के अन्य सदस्यों में जस्टिस अशोप भूशन और जस्टिस एस अबदुलनसीर शामिल है खर पीट एयुद्या में राम अंदिर बाबरी मसिद भूमी के मालिकाना हक को लेका चल रही विवात करने करेगी इलाबाद हाई कोट की लग्णव बेंच ने 2010 में अपनी विवस्था में इस भूमी को सुनी वक्षबोर्ट, निर्मोही अखाड़ा और राम लिला के बीच तीन हिस्सों में बरावर बरावर बाटने का दिर देश दिया था पिरो डिपोर्ट के पियर उदर जस्टिस दीपक मिश्रा देश के पैतालिसमें प्रधान नियाधीश होने वाले हैं केंदर सरकार ने राश्टपती की मुहर के साथ ही घोशना कर दी है मौजूदा प्रधान नियाधीश जेस खेहर 27 अगस्त को डिटायर हो रहे हैं और इसके बाद जस्टिस मिश्रा प्रधान नियाधीश का पद सभालेंगे वे तीन अक्टूबर 2018 तक इस पद पर बने रहेंगे जस्टिस दीपक मिश्रा के नाम कई एतिहासिक फैसले हैं इनमें याकूब मेमन की रात भर सुनवाई के बाद फांसी की सजा बरकरार रखना निर्भया के दोश्टियों को फांसी की सजा के फैसले जैसे महत्वपूर्ण फैसले हैं देश भर के सीनेमा घरों में राष्ट्र गान के आदेश जारी किये थे BCCI में सुधार, NET और सुबरत राइस सहारा से भी वाद को भी उनकी ही बेंच सुन रही है 11 अगस्त को होने वाली राम जन भुमी वाद के सुनवाई के लिए बनाई के स्पेशल बेंच की वे अगुआई कर रहे हैं और अब नज़र डालते हैं लीगल टॉफ फाइफ ख़बरों पर सुप्रीम कोट ने राष्ट्री ये योग नीती बनाने और देश भर में सभी स्कूलों में पहली से आठवी कक्षर तक योग अनिवारे करने की मांग वाली याच्व का खालिच कर दी कोट ने कहा कि हम ये कहने वाले कोई नहीं कि स्कूलों में क्या पढ़ाया जाना चाहिए सुप्रीम कोट ने सरदार तरुवर बांध प्रोजेक्ट के विस्थापितों को और समय देने से इंकार कर दिया कोट ने 31 जोलाई की डेडलाइन बढ़ाने से इंकार कर दिया मद्या परदेश इस सरकार ने कहा कि वो वस्थापतों के लिए तमाम इंतजाम कर रही है जमो कश्मीर में अलब संखिक आयोग बनाने और हिंदूओं सिखों बौधों और अलब संखिकों के इलाब देने के मसले पर जवाब ना दाखिल करने पर सुप्रीम कोट ने केंदर और राज़स सरकार को कड़ी फटका रगाई है सुप्रीम कोट ने दोनों को निर्देश दिया कि तीन महीने में इस दिशा में काम कर कोट में रिपोर्ट दाखिल करें जेनियों के लापता छादर नजीब एहमत के मामले में दिली हाई कोट ने CBI को आज कड़ी फटका रगाई हाई कोट ने CBI से कहा कि वो इस मामले में नई रिपोर्ट दाखिल करे क्योंकि उसकी ओर से दाखिल की गई ताजा रिपोर्ट में कुछ भी नया नहीं है गाज़ेबाद में भूग अर्ब जल का रंग लाल होने के मामले में इलावाद हाई कोट ने प्रमुक सचिप पर्यावन से पूछा कि जमीन की नीचे का फानी लाल कैसे हो गया हाई कोट ने इस बारे में 30 अगस्त तक हलप ना वांगा है साथी कोट ने निर्देश नमाने पर सचिप को अलमाना नोटिस जारी किया हाई कोट ने सदस्त सचिप प्रदूशन नेंतरन बोर्ट के खलाब भी कारवाय करने का निर्देश दिया है और आज का दिन बहुत एतिहासिक है आगे हम आज के दिन के एतिहासिक महत्व और क्या-क्या है ये तो बताएंगे ही लेकिन आज अगस्त क्रांती के 75 साल पूरे होगे आठ अगस्त 1942 को गांधी जी ने मुंबई से भारत छुड़ा अंदोलन का ऐलान किया था जिसके बाद करो या मरो के नारे के साथ 9 अगस्त से पूरा देश क्रांती की मशाल लेकर घर से निकल पड़ा था जनता एक दिन के लिए भी अंग्रेजों को अपने देश में बरदाष्थ करने के मूट मी नहीं थी इस अंदोलन के 5 साल बाद अंग्रेजों ने भारत छोड़ दिया लेकिन इतने साल बाद भी अंग्रेजियत ने भारत नहीं छोड़ा है और इसी पर आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट सुनिये सरकार इसमें कोई शक नहीं कि जब से प्रधान मंतरी पद पर नरिंद्र मोधी बैठे तब से उन्होंने हिंदी, हिंदूत्व और हिंदुस्तानियत को तब जो दिया है लेकिन भारत चुड़ान दोलन के 75 साल पूरे हो गए, इसी दिन देश ने अंग्रेजों के खिलाफ आकरी जंग का एलान किया था, एक जो ठोकर हमने अंग्रेजों को भारत से मार भगाया लेकिन हकीकत ये भी है कि तमाम कोशशचों के बाद भी अंग्रेज आज भी इस देश में मौझूद है लगता तो यही है कि अंग्रेज कहीं नहीं गया, बलकि उन्होंने अपना रूप बदल लिया है आज भी हमारे देश में अंग्रेजयत की हुकुमत चलती है आज भी हिंदी और हिंदुस्तानी बेहद पीछे नजर आते हैं यदि उनके सामने अंग्रेज और अंग्रेजियत खड़ी हो जाती है आज की हकीकत अब बदल देने की जरूरत है उन तमाम काले अंग्रेजों को इस हंदुस्तान से भगाने की जरूरत है जिन्होंने हमारे सिस्टम पर कबजा कर लिया है और जो हमारे मानसिक्ता पर कबजा करकर बैठे हैं और जो हमें ये हिसास दिलाते रहते हैं अपने ही घर में कि हम कमतर हैं मुक्ति हासिल हो सकी है ऐसे तमाम सवाल हैं जिनका जवाब तेश का आम नागरिक तलाश रहा है शिक्षभ व्यवस्ता हो या नियाई पालिका या फिर ब्यूरो केसी हो या पुलिस प्रशासत हर व्यवस्ता आज भी अंग्रेजियत की पेड़ियों में जकड़ी हुई है को कॉंक्रेस पार्टी से बाहर तक नहीं निकल वापाए बलकि संसद में हिंदी में बोलने वाले निताओं को हेद द्रश्टी से देखने की परमपरा हो गई देश की निताओं ने अपने बच्चों को या तो विदेशों में पढ़ाना शिरू कर दिया या प्रदेश के हा हाई फाई अंग्रेजी स्कूलों में बच्चों को ताखिला कराया जिसे देखकर आम आदमी ने भी अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूलों में शिक्षा तिलाना शिरू कर दिया आज हिंदी करीब और पिछड़ी लोगों की भाशा बन गई है जबकि अंग्रे लॉट मैकाले की सोच थी कि हिंदुस्तानियों को अंग्रेजी भाशा के मात्यम से ही सही और व्यापक अर्थों में गुलाम बनाया जा सकता है और फिर अंग्रेजों ने जिस मैकाले शिक्षा पद्दती को गुलाम भारत पर थोपा वो आज पीचस के तसलागू है इंजीनियरिंग हो या मेडिकल की पढ़ाई या फिर मैनेजमेंट की पढ़ाई ऐसा कोई संस्थान नहीं जहां हिंदी में पढ़ाई होती हो ऐसे में सरकारी स्कूलों में हिंदी में बढ़ा होनहार चातर भी तकनीकी शुक्षा में पिछड़ रहा है आज़ादी के सत्तर साल बाद भी हिंदी अपमानित हो रही है देश में हिंदी को बचाने के लिए मोहिम चलाई जाती है लेकिन अंग्रेजी बिना मोहिम के ही फल्फूल रही है पूरे विश्व में एक भी ऐसा राष्टू नहीं है जहों फिदेशी भाषा को शासन की भाषा पताये गया हो सिवाए भारत के हजारों वर्षों की सांस्क्रितिक भाषिक परंपरावाला भारत आज भी भाषा में गुलाम है और आश्चर्य की बात यह है कि अंग्रेजी का सबस्द एक वर्षास्व देश के हिंदी भाषी प्रदेशों में है सुप्रसिद्ध विचारक हॉवेल का कहना है कि किसी भी देश और समाज के चरित्र को समझाने की कसोटी केवल एक है और वो यही कि उस देश और समाज की भाषा से सरुकार क्या है समय ज्यादा लग जाए लेकिन अगर भारत को वास्ताव में एक स्वाधीन राष्ट्र बनना है तो हमें हिंदी को उसका तरचा दिलाना होगा दिरो रिपोर्ट एपियाए जी हाँ तो 65 साल पूरे होने के इस अंदोलन के पूरे होने पर शायद अब ये सोचने की जरूरत है कि अब इस देश से अंग्रेजियत को भी चले जाना चाहिए चलिए बात अंग्रेज और अंग्रेजों की होगे चाइनिज की बात करते हैं चीन की बात करते हैं चीन के सरकारी अख़वार हर एक दिन भारत को जंग की धमकी दे रहे हैं चीनी Think Tank भारत को बर्बात करने की कसमे खा रहे हैं अपने इस आदत को बरकरार रखते हुए चीन एक बार फिर से भारत को धम का रहा है चीन की सरकारी अख़बार Global Times ने लिखा कि भारत को सही रास्ते पर लाने के लिए वो कुछ भी कर सकता है इसी बीच एक वीडियो मैसेज जारी करके भी चीन की तरफ से कहा गया है कि यदि भारत ने अपनी सेना पीछे नहीं हटाई तो चीन युद्ध करेगा चीन ने एक बार फिर डोकलाम को लेकर भारत को धमकी दी है चीन के सरकारी मीडिया ने कहा कि अगर भारत डोकलाम विवाद पर चेतावनी को इसी तरह नजर अंदाज करता रहा तो बीजिंग जरूरी जवाबी कदम उठाएगा ग्लोबल टाइम्स में छपे लेक में कहा गया कि लगता है भारत 1962 की जंग का सबक भूल गया है और चीन के हमले की शम्ता को कम आक रहा है ग्लोबल टाइम्स ने अपने संपादकिये में लिखा कि डोकलाम में स्तिथी बेकाबू हो रही है और अगर मोधी सरकार लगातार इसी तरह हमारी जेतावनी को नजर अंदाज करती रही तो बीजिंग इलाके पर अपना अधिकार बहाल करने के हर कदम उठाएगा ग्लोबल टाइम्स ने चीन को एक ताकतवर पडोसी बताते हुए कहा कि डोकलाम सीमा पर गतिरोध करीब दो महीने से जारी है चीन के लोग जोखिम के आदी हैं उन्हें अपनी सरकार पर भरोसा है भारत को धमकी देते हुए ग्लोबल टाइम्स ने लिखा कि बेशक चीन जंग का खत्रा नहीं उठाना चाहता है और उमीद करता है कि शान्ती वापस आ जाए लेकिन अगर भारतिय सैनिक चीनी जमीन पर लगातार रुके रहे तो यह एक दूसरा मामला होगा डोकलाम विवाद 16 जून को उस स्वक शुरू हुआ था जब भारती जवानों ने चीन के सैनिकों को सड़क बनाने से रोक दिया था हाला कि चीन का कहना था कि वो अपने इलाके में सड़क बना रहा था भारत चीन और भुटान के इस्ट्राय जंक्शन को भारत में नाम डोकला जबकि भुटान में डोकलाम कहा जाता है चीन का दावा है कि ये उसके डोगलांग इलाके का हिस्सा है ब्यूरो रिपोर्ट एपीए भारत से जलन के पीछे चीन की खास वज़े है दरशल श्री जिनपिंग को लगता है कि मोदी चीन के विस्तारवादी रवएए में सबसे बड़े बाधक है चीन को ये लगता है कि आने वाले वक्त में भारत उसे हरक शत्र में टक्कर देने का मादा रखता है लिहाज़ा चीनी राश्रपती जिनपिंग इस बात से खासे चिंतित हैं उनके चिंता के एक कारण ये भी है कि भारत को रूस के साथ येरोप और अमेरिका का भी समर्थन हासिल हो रहा है इसलिए चीन जल्दबाजी में भारत के प्रती हर कदम उठा रहा है क्या चीनी राश्रपती शिजनपिंग प्रधारमंद्री मूदी को अपना प्रतिद्वन्दी मानते हैं क्या चीन को लगता है कि मूदी की नेतर्त में बढ़ता भारत उसे चनौती दे सकता है भारत और चीन के बीच चल रहे डोकलांग विवात पर श्रीष अमेर्की चीनी विशेश रग्या बुनी ग्लेसर ने कहा कि चीनी राश्रपती शिजनपिंग के नजर में प्रधारमंद्री मूदी एक ऐसे नेता हैं जो भारती आहितों के लिए खड़े होते हैं उन्होंने कहा कि जनपिंग को रगता है कि मूदी इसके लिए चीन को रोखने वारे देशों के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं और शायर जनपिंग इसी बात से चंतिन है Center for Strategic and International Studies CSIS के Boney S Glaser ने कहा कि चीन को रोखने के लिए मूदी अन्ने देशों के साथ काम करने के चुक हैं इन देशों में अमेरिका और जापान एहम हैं और भारत के साथ लगातार विगड़ रहे संबंद में चीन को कोई फायदा होता नहीं दिख रहा खबलों के मताबिक जब जिन्पिंग भारत के दौरे पर थे तो उन्हें लगा था कि पियम मोदी की नीती चीन विरूदी नहीं होगी लेकिन ये जिन्पिंग के लिए कारगर नहीं रहा और भारत लगातार चीन के बराबर खड़ा होने की कोशिश करता दिखाई दे रहा है तैंक टैंक के मताबिक चीन भारत को एक बड़ी चिंता मानता है जो लंबे समय में उसके लिए खत्रा पैदा कर सकता है हाला कि उनका मानना है कि हाल के समय में बड़ी चिंता ये है कि भारत दूसरे देशों के साथ आ रहा है जिससे वो एशिया में चीन के महाशक्ती बनने में दिवार बन रहा है बोनियस ग्लेसर ने लिखा कि चीन भारत को रक्षात्मक तौर पर तो कोई खत्रा नहीं मानता पर राजनीतिक तौर पर वो बड़ा खत्रा है बात क्रिकेटर इर्फान पठान की करते हैं और उनका रिष्टा बहुत अच्छा वैसे नहीं है इर्फान पठान जब भी सोचल मेरिया पर कुछ भी शेयर करते हैं अक्सर मुश्किल में पर जाते हैं इस बार हाथ पर राखी बंधी उनकी तस्वीर पर उनकी ट्रोलिंग हो गई लोगों ने इर्फान पठान को तमाम नसीहते दे दी पठान पहले भी ट्रोलिंग के शिकार हो चुके हैं ना कि उन्हें ट्रोल करना चाहिए हलाकि जिसने भी इर्फान पठान को ट्रोल किया उसने सबसे ज्यादा कॉमेंट्स मुस्लिमों की तरफ से आए पहली बार नहीं है जब मुस्लिम समाज के कुछ ठेकेदारों ने मजहब के नाम पर अपनी आवाज बुलंद की है हाल के दिनों में ऐसे कई वाके सामने आए हैं और अब जरूरी है कि इन तमाम ठेकेदारों के चेहरे से नकाब हटाये जाए हाल के दिनों में मुस्लिम समाज में बढ़ रही असही शुनता की कई घटनाय सामने आई है पिहार विधान सवा में पिछले महीने 28 जुलाई को जेडियू बीजेपी घटबंदन के विश्वास मत हासिल करने के बाद नितीश के मंत्री मंदल में एक मात्र मुस्लिम मंत्री जेडियू के खुर्शिद और फिरोज एहमद जैश्री राम का नारा लगाने के कुछ गंटे बाद ही मुसीबत में घिर गए उनके खिलाफ इमारत शरिया ने फत्वा जारी कर दिया फत्वे की माने तो इस से फिरोज का निखा भी खतम हो गया और उन्हें दोबारा निखा करने के लिए मुस्ती से माफी मांगनी होगी हाला कि फिरोज ने जैश्री राम का नारा लगाने को सही ठहराते हुए अपने बचाव में कई तर्क दिये फिरोज ने तर्क दिया कि अगर जैश्री राम का नारा लगाने से बिहार की 10 करोड जनता का फाइदा होता है तो वो सुबह शाम जैश्री राम कहेंगे उन्होंने कहा कि इसलाम में नफरत करने की कोई जगा नहीं इसलाम की बुनियाद मुहबत और प्रेम वो रहीम के साथ साथ राम को भी पूछते हैं खुदा उनकी आत्मा में बस्ते हैं मही मत्यपरतेश की कॉंग्रेश निता नूरी खान एक वीडियो सोशल मीडिया पर जारी करने के बाद काजी के निशाने पर आ गई वीडियो में वह ओम नमस्शिवाय का जब करते हुए दिखाई दे रही है इस वीडियो को उन्होंने तो आज कर दो फत्वा जारी शीर्शक के साथ सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था शहर काजी खली कुर्रह्मान ने इसे नूरी खान का पॉलिटिकल स्टंड बताया काजी ने कहा कि यात्रा का मकसद अगर हिंदु मुस्लिम एक्ता है तो बहुत बढ़िया है मगर जब करना धर्म का विशे है नूरी के जब से धार्मिक्ता का कोई लेना देना नहीं ये महज राजनीतिक स्टंड है और सोशल मीडिया पर उनकी पोस्ट तो एक नादानी है जिसे वो अच्छा नहीं मानते है इस विवाद के बाद नूरी ने कहा कि देश की एक्ता के लिए जो ज़रूरी होगा वो वैसा ही करेंगे धर्म के ठेकेदार तैन ही करेंगे कि अच्छा हिंदु कोन या अच्छा मुसल्मान कोन ना केसरिया तेरा है ना हरा मेरा है उन्होंने कहा कि ओम नबश्यवाय का जब करने से इसलाम को कोई खत्रा नहीं ये तो थी नेताओं से जुड़ी बात जिनोंने फत्वा देने वालों का जम कर मुकाबला किया और उन्हें माकूल जवाब भी दिया लेकिन क्रिकेटर मुहमद शमी ने जब सोशल मीडिया पर पत्नी और बेटी के साथ अपनी तस्वीरे शेयर की तो मुस्लिम समाज के कुछ ठेकेदारों ने उन्हें सोशल मीडिया के मंच पर ही सही गलत की परक कराने की कोशिश का डाली वीरो रिपोर्ट एपियंट चलिए कुछ अच्य बुरी खबरें तो होती रहती हैं लेकिन हम अब आपको दिखाते हैं खबर अच्हाई है अपने इस खास सेगमिन्ट में हम समाज के उस चेहरे को आपके सामने लेकर आते हैं जो समाज को धेरे धीरे बदल रहा है अच्छाई की ओर लेकर जा रहा है आगरा में एक बहन ने अपने भाई को नया जीवन देते हुए उसे यमराज के मुँह से छीन लिया रक्षाबंधन के मौके पर एक बहन के त्याग ने उसके भाई को नई जिंदिगी दी है उसकी चर्चा ताज नगरी आगरा सहीत पूरे देश में है इस बहन ने अपनी किड़नी अपने भाई को दे कर नक्यावल उसके जिंदिगी बचाई बलकि उसके परिवार को भी बेसहारा होने से रोक लिया और यही है हमारी आज की खबर अच्छी है भाई बेहन के प्रेम के प्रतीक पर्व रक्षा बंदन के शुब मौके पर तिलक लगा कर अपनी भाई की लंबे उम्र की कामना करती इस बहन ने बड़ा त्याग किया है आगरा के विजे नगर कॉलोनी निवासी अपने भाई और अधिवक्ता को मौत के मूँ में जाने से बचा लिया विवेक सारा भाई आज अपनी छूटी बेहन वंदना की बदौलत जिन्दा है और जल्दी उन्हें अस्पताल से छुट्टे मिल जाएगी रक्षा सूत्र बेहन अपने भाई को बांधती है ताकि वह मुसीबत के वक्त उसकी रक्षा कर सके लेकिन ताज नगरी आगरा में एक बेहन ने रक्षा बंदन के मौके पर अपने भाई की जान बचा कर मिसाल पेश की है बेहन वंदना ने अपने भाई विवेक की किड्नी फेल होने पर उन्हें अपनी किड्नी दे कर दोबारा नई जिन्दगी दे दी है रक्षा वंदन के दिन वंदना ने अपने भाई को रक्षा सूत्र बांध कर उसकी लंबी उम्र की कामना की मैं बहुत ही खुश हूँ कि मैंने अपने भाई को अपना एक फर्ज समझ करके उसकी जान को बचाया है और इससे बढ़ करके कोई भी दान नहीं है आगर आप किसी की भी लाइफ को सेफ करें ये समझ करके कि हम उसको जीवन दान कर रहे हैं और उससे बड़ा कोई दान नहीं है वो सबसे बड़ा महादान है और मैं उमीद करती हूँ कि सभी को इस कदम के लिए अपना योगदान देना चाहिए अपने भाई के जीवन की डूर को बहन वंदना ने ऐसे थामा कि अपने लाडले भाई एडवकेट विवेक सारा भाई को नया जीवन मिल गया विवेक की किड्नी खराब होने के कारण इस घर का महौल काफी गमगीन था विवेक की पतनी बेटे से लेकर घर के सभी सदस्यों के चेहरों पर उदासी थी हर कोई उन्हें अपनी किड्नी दे कर बचाना चाहता था लेकिन किसी की किड्नी मैच नहीं हुई सबसे पहले विवेक की बड़ी बहन ने अपने भाई विवेक को किड्नी देने की पेशकर्ष की लेकिन उनकी किड्नी भाई से मैच नहीं हुई उसके बाद छोटी बेहन वंदना ने अपनी किड्नी देने का फैसला किया वंदना की किड्नी विवेक से मैच हो गई फिर डॉक्टरों ने किड्नी ट्रांस्प्लांट कर सफल ओपरेशन किया आज विवेक अपनी बेहन की वज़े से जिन्दा है और रक्षा बंधन के दिन बेहन का यह उपकार वो कभी नहीं भूल सकेंगे आखिरकार उनके जीवन में रोशनी उनकी बेहन वंदना चंदरा की त्याक से ही आ सकी है सचिन भाटिया, APN अब बाद देश और दुनिया के आज के दिहास की आठ अगस्ट निस्व यालिस में राश्ट्र पेता महात्मा गांधी ने भारत छोड़ा अंदोलन की शुरुआत की थी और जिसके आज 75 साल पूरे होगे और आठ अगस्ट निस्व यालिस में भारती राश्ट्रे कॉंग्रस ने बंबई सत्र में भारत छोड़ो पस्ताव पारित किया था आठ अगस्ट 1945 में ततकालिन सोवियत संग ने द्वीतिय विश्विद्ध में जापान के खलाफ युद्ध की खोशना करती थी और आठ अगस्ट 1988 में नौस साल के लंबे युद्ध के बाद रूसी सेना ने अफगानिस्तान से अपने सैनिकों की वापसी शुरू की थी आज की देश की बात बस इतना ही मुझे दीजी जाज़त देखते रहे है एपिन नमस्कार